केले का डंडा का रस कैसे निकालना है और बीट करास का जूस कैसे निकालना है ये वैन अपने उपर भी अपलाई कर रहे हैं तो मैं चाहती हूं कि ये वैन अपने आप आपको इसकी रेस्पी बता है ये जिनको पत्रे उत्ते है ना गौल बढ़ा है तो इनको भी तो इनको भी तो प्रवलम आप बीटी तो ये अपने पिक्मेंट ये ये यांस और ये रोज ले जूस बनाके बिटी नमस्काल सभी को गुरुजी को प्रणाम जैसा कि गुरुजी ने बताया मैं यहां देड़ महने से यहां पर हूं मुझे किड्नी की प्रॉब्लम है मेरा नम कीरती तिरपाटी हजबंड आर्मी में जॉब करते हैं और मुझे ना डॉक्टरों ने यहां बोल दिया था डाले किकलों कि देशना मुझे के डंडे कॉधा ते रहें लिए से अर्वास करें टिन बाताये मार्ड को मार्किट में अबिलेवर रहता है यह से बड़ा सा रहता है मगा हमको यह कर दो अस्पर ही निकाल इसको मिश करते बहुत बंती तेख कुछ भी खावज़ा से रहर सबधे क यह बनती है और पाचन क्रिया के लिए अच्छा प्लस यह बजन कम करता मेरा उस समय में हाई थी 82 था अभी 74 है और अभी और मेरा 65 का गेन करने का इरादा है और इसमें रोक प्रति रोड़क चमता रहती पोटेशियम रहता है मतलब पोटेशियम के मातला रहती है अब आप इसको लाके फ्रिज में भी रख सकते हैं यह और दूसर एक और चीज बूरुजी ने मुझे बताई थी यह जवारे का जवारे का गेंगु के जवारे यह दिखाने के लिए मैंने थोड़ा सा रखा था इसको आप घर में बो सकते हैं जैसे घर में जमीन नहीं है तो आठ गमलिल ले लिए एक मतलब दो दो दिन की गैप में इसको वो दी जिए तो आपके नौ दिन में तयार हो जाते इसमें बोलते हैं इसको मिक्सी में मतलब चटनी की तरह बना लिया है और इसको सुबह साम आप रोटी भी नहीं खाएंगे ना यह बस खाएंगे ना तो ज इससे ही अपने सरीय को स्वस्त कर सकते हैं और सारी बीमारें इससे ठीक हो सकती है इसलिए आप लोग इसको लीजिए थैंक्यू धन्यवाद यहूं का जवारा थैंक्यू जे